What's up guys, welcome back once again. So दोस्तों, आज की फिल्म जो एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है invisible girl. सो मूवी की शुरुआत में हम एक मेटेरॉइड को देखते हैं जो पृथ्वी की तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है। किसी भी समय वो हमारी धरती पर आ सकता है। और फिर सीन शिफ्ट होता है, जिसके बाद हम ऑल नाम के आदमी को देखते हैं जो कि समुंदर के बीच में खड़ा होता है एक बड़े शिप के पास। दरअसल उसे शिप के कुछ सामान को ले जाना था, जिसके लिए वो अपने साथ एक छोटी बोट भी लेके आया था। लेकिन ओल का जो सामान होता है वो 1 टन का होता है, 1 टन का ले जाना है उसे, और जो बोट वो लेके आया उसमें सिर्फ 600 किलो तक सामान जा सकता है। अब ओल छोटे बोट के मालिक से कहता है कि मैं तुम्हें कुछ पैसे दे देता हूँ, प्लीज़ थोड़ा और सामान रखवा लो, लेकिन वो नहीं मानता। जिसके बाद ओल के दिमाग में एक आइडिया आता है। वो बड़े शिप के ओनर से कहता है कि तुम बोट पे 1 टन का सामान रखवा दो, लेकिन उसे बताना मत, तुम उसे कहना कि ये सिर्फ 600 किलो का ही सामान है। अब शिप का मालिक ओल की बात मान लेता है और छोटी बोट पे 1 टन का सामान रखवा देता है। और आगे जाके हमें इस बंदे की चालाकी का अंजाम दिखता है। दोस्तों, कुछ दूरी पर जाके बोट डूब जाती है क्योंकि सामान उस पर ज़्यादा हो गया था, जिसके साथ साथ पूरा सामान भी डूब जाता है। लेकिन उस छोटी बोट का मालिक और ओल दोनों जैसे तैसे करके किनारे तक आ जाते हैं और अपनी जान बचा लेते हैं। अब जो बोट डूब गई थी उसके बदले ओल को पैसे देने थे, लेकिन उसके जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी। वो उस बोट के मालिक से अपनी कार को एक्सचेंज कर लेता है क्योंकि उसके पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है। वेल, यहाँ से ओल एक बैंक में जाता है जहाँ वो अपनी बचपन की दोस्त स्वेटलाना से मिलता है, जो कि उस बैंक में कैशियर की जॉब करती है। ओल बोलता है कि उसे लोन की ज़रूरत है, लेकिन जब स्वेटलाना उस लोन की रकम सुनती है तो वो शॉक हो जाती है क्योंकि वो ओल पूरे $1 मिलियन की लोन मांग रहा था। स्वेटलाना उसे बोलती है कि तुम्हें इतना बड़ा लोन कोई नहीं देगा जब तक तुम्हारे पास कोई अच्छा सिक्योरिटी ना हो। अब ओल काफ़ी परेशान हो जाता है, पर स्वेतलाना उसे कहती है कि चलो मैं तुम्हें अपने डैड से मिलवाती हूँ, वो शायद तुम्हारी कुछ मदद कर सके। सो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी प्यार करते हैं, इसी वजह से स्वेतलाना ओल की मदद करती है। इसके बाद स्वेतलाना ओल की खटारा कार में बैठ के अपने घर के लिए निकल जाती है। यहाँ हम स्वेतलाना की फैमिली को देखते हैं जो कि काफ़ी बड़ी होती है। अब उसकी फैमिली में हर किसी के अपने ड्रीम्स होते हैं, जैसे कि उसके डैड जिसका नाम ब्रॉस होता है, वो चाहते हैं कि पूरी फैमिली उनके साथ रहे और वहीं उनकी लीटा थिएटर आर्टिस्ट बनना चाहती है। उनका बेटा जिसका नाम लिक है वो आर्मी में जाना चाहता है, लेकिन वो अस्थमा का मरीज़ है जिस वजह से वो हर बार रिजेक्ट हो जाता है। अब घर की सबसे छोटी बेटी शाशा को जल्दी से बड़ा होना है ताकि वो सारे काम कर सके जैसे कि सारे बच्चे करते हैं। वे आगे बढ़ते हैं। अब ऑल ब्रॉस से बात करता है और उन्हें अपनी परेशानी बताता है। बोलता है कि मुझे आपकी थोड़ी सी मदद चाहिए, जिसके बदले में मैं आपको कुछ कमीशन भी दूंगा। लेकिन ब्रॉस ये बोल के मना कर देता है कि तुम जैसे लोग पहले लोन ले लेते हो और किसी और की सिक्योरिटी से फिर बाद में उसे चुकाते नहीं हो, जिसके बाद बैंक वाले हम जैसे शरीफ लोगों को परेशान करते हैं। अब ब्रॉस ये बोल के वहाँ से जाने लगते हैं और हम देखते हैं कि मेटेरॉइड्स अर्थ पे आ रहा है। वो भी काफ़ी करीब आ गया और तभी वो आके ब्रॉस के घर में गिर जाता है। जैसे कि वहाँ काफ़ी बड़ा गड्ढा हो जाता है। सब लोग घर से बाहर भागते हैं, पर वो देखते हैं कि पूरे शहर में ऐसे मेटेरॉइड्स गिर रहे हैं तभी स्वेतलाना को याद आता है कि उस मेट्रॉइड के नीचे इनके ग्रैंडफादर दब गए हैं। सब लोग फ़ौरन भागते हुए घर के अंदर जाते हैं और वहाँ से ग्रैंडफादर को निकालते हैं। इसके बाद ऑल सबसे कहता है कि हमें मेट्रॉइड्स को ढूंढना चाहिए ताकि हम उसे बेच के कुछ पैसे कमा सके। उसके बाद सारे लोग मान जाते हैं और उसे ढूंढना चालू कर देते हैं, लेकिन काफ़ी खुदाई के बाद भी वो उन्हें वह नहीं मिलता, जिसकी वजह से सब लोग थक जाते हैं और जाकर सो जाते हैं। लेकिन ऑल हार नहीं मानता क्योंकि उसके ऊपर कर्जा है, वो उसे ढूंढता रहता है। वो फाइनली वो मेट्रॉइड को ढूंढ लेता है, पर इसी बीच ग्रैंडफादर ऑल को बुलाते हैं और उससे कहते हैं कि मेरे जाने का अब टाइम आ गया है। अब ये बोलने के बाद वो वहीं टपक जाते हैं और ये देखकर ऑल थोड़ा उदास हो जाता है। वो सोच में पड़ जाता है कि आखिर वो ग्रैंडफादर की ये बात घर वालों को कैसे बताएगा। लेकिन ऑल हिम्मत करके स्वेतलाना के पास जाता है और उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा थक चुकी थी कि वो उसे बार बार उठाने पर भी नहीं उठती। और तभी वहाँ लिक आता है और ऑल को अपने साथ ले जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि वो मेट्रॉइड अब पिघल कर लिक्विड बन गया है। लिक बताता है कि उस लिक्विड को डैड ने गलती से लात मार के गिरा दिया था, जिससे वो पूरे घर में फैल गया है। अब दोस्तों यहाँ पे एक ट्विस्ट की बात पता चलती है। उस मेट्रॉइड के फैलने की वजह से घर में ज़्यादातर लोगों के पास अलग अलग तरह की सुपर नेचुरल पावर आ गई थी, जैसे कि शाशा अब सुपरमैन बन चुकी थी और हर चीज़ को तोड़ सकती थी। लीटा अब हवा में उड़ने लग गई थी और वहीं स्वेतलाना के पास अब इनविजिबल होने की पावर आ गई। और ये सब देख के पूरे घर के लोग काफ़ी खुश और शौक भी हो जाते हैं। इसी बीच उन्हें एक और बात पता लगती है कि अगर वो साथ में रहे तभी ये पावर काम करेगी, वरना ये पावर काम करना बंद कर देगी। यानी कि उन्हें 20 मीटर की दूरी के अंदर ही रहना पड़ेगा अगर उन्हें इस पावर का इस्तेमाल करना है। अब जो ऑल होता है वो लीला और शाशा को लेके डॉक्टर के पास जाता है ताकि वो चेक करा सके कि उनकी बॉडी के अंदर कोई दिक्कत तो नहीं आई है। लेकिन डॉक्टर चेक करने के बाद बोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल फिट एंड फाइन है। अब घर आने के बाद सब लोग एक साथ डिनर कर रहे होते हैं कि तभी ऑल कहता है कि क्यों ना हम इस पावर का यूज़ करके कुछ पैसे कमाएं, इससे हमें काफ़ी फ़ायदा भी होगा और हम काफ़ी अमीर भी बन सकते हैं। लेकिन मिस्टर ब्रॉस उसकी इस बात को इग्नोर कर देते हैं। तभी वहाँ लिक आता है जो सबको बताता है कि उसे अपनी पावर का पता लग गया है। वो सारे लोगों को बताता है कि वो अब जानवरों से बात कर सकता है, जिसके लिए वो अपने डॉग के पास जाता है और जब वो भौंकता है तो लिक काफ़ी आसानी से उसकी भाषा को समझ जाता है कि वो क्या कह रहा है। उसी रात हम ऑल को भी देखते हैं जो एक आयरन रॉड को मोड़ने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उससे वो रॉड नहीं मुड़ पाती। अब सभी के पास ये पावर थी लेकिन उसके पास कोई पावर नहीं थी। ये सोचकर वो काफ़ी उदास हो जाता है, उसे काफ़ी बुरा लगता है, जबकि उसने ही मेटेरॉइड को ढूंढा था दोस्तों। अब अगली सुबह हम मिस्टर ब्रॉस को देखते हैं जो कि टॉयलेट कर रहे होते हैं। उसी दौरान वो एक लंबी सांस लेते हैं और तभी अचानक से वो घर के बाहर आ जाते हैं, यानी कि उनके पास भी उनकी पावर्स आ गई थी जिससे वो कहीं पे भी ट्रैवल कर सकते थे। और इसके कुछ देर बाद मिस्टर ब्रॉस सभी को लेके लेक के पास जाते हैं जहाँ पे सारे लोग अपनी अपनी पावर को ट्राई करने लगते हैं। सारे लोग काफ़ी खुश होते हैं और तभी ऑल सबसे कहता है कि क्यों ना हम लोग एक बैंक लूटें अपने पावर को यूज़ करके और इससे हमें काफ़ी फ़ायदा होगा। दोस्तों ऑल किसी तरह से पैसे उसके वापस करना चाहता था, इसलिए वो ऐसी आइडियाज़ दे रहा था। लेकिन उसकी बात स्वेतलाना को कुछ खास पसंद नहीं आती, जिसकी वजह से वो ऑल को मना कर देती है। ऑल उससे काफ़ी नाराज़ हो जाता है और कार से वहाँ से जाने लगता है, लेकिन स्वेतलाना उसकी कार में जाके बैठ जाती है और दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन दोस्तों तभी अचानक से एक आदमी की कार आके उनके सामने रुकती है। वेल आपको याद होगा कि हमने कहानी की शुरुआत में एक बड़ा सा शिप देखा था जिसका ओनर से ऑल ने वादा किया था कि उसके 1 टन का सामान वो सही सलामत उसकी जगह पे पहुंचा देगा, लेकिन उसने उसे डुबा दिया। ये वही आदमी होता है जिसका वो सामान था और ऑल ने उसे वादा किया था कि वो उसके $1 मिलियन का जो सामान था वो उसे वापस करेगा। अब अभी तक उसने उसके पैसे वापस नहीं किए थे, तो वो डॉन ऑल को अपनी कार में बुलाता है और उससे कहता है कि मेरे $1 मिलियन तुम कब दे रहे हो, या मैं तुम्हारे ऑर्गन्स निकाल कर चाइना में बेच दूं। अब ये सारी बातें सुन के ऑल काफ़ी डर जाता है और एक हफ्ते का टाइम मांगता है पैसे लौटाने के लिए। उसी टाइम ये सारी बातें स्वेतलाना सुन लेती है, जिसके बाद वो बैंक